नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। दोस्तों, मुझसे जुड़ने के लिए चैनल के साथ जुड़िए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे कि वीडियो की अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर भाग्य साथ नहीं देता है, बार-बार दुर्भाग्य का सामना करना पड़ता है, तो ऐसे कौन से उपाय हैं जिसको करने से भाग्य साथ जरूर देगा। तो चलिए जानते हैं। पहले उपाय की बात करते हैं। गुरुवार के दिन पीले धागे या कपड़े में हल्दी की जड़ बांधकर अपने बाजू पर धारण करें। ऐसा करने से आपका भाग्योदय होना शुरू हो जाएगा। दूसरा उपाय, मंगलवार की रात को हनुमान जी या फिर शिवलिंग के सामने सरसों के तेल का दीपक जलाएं। ये उपाय बहुत ही कारगर माना जाता है। मंगलवार से इस उपाय को शुरू करें। जो लोग हर रात इस उपाय को करते हैं उनके जीवन में धन संबंधित सारी समस्याएं दूर होती चली जाती हैं। दुर्भाग्य को भाग्य में बदलने के लिए रोज सुबह कहीं भी जो आपके घर के आसपास कोई शिवलिंग हो, शिव मंदिर हो, वहाँ पर जाएं और शिव जी के ऊपर काले तिल और जल से अभिषेक करें और ऐसा रोज़ करें और सोमवार से इस उपाय को शुरू करें। ऐसा करने से भाग्य में वृद्धि होती है और भाग्य सौभाग्य में वृद्धि होती है और जो दुर्भाग्य होता है वो सौभाग्य में बदल जाता है। चौथा उपाय, अमावस्या वाले दिन कहीं भी पीपल की जड़ में जाकर दीप प्रज्वलित करें और साथ ही पीपल की सात बार परिक्रमा करें। ऐसा करने से भी भाग्य वृद्धि होती है और दुर्भाग्य सौभाग्य में बदलता है। अगला उपाय, हफ्ते में एक बार या फिर आप शनिवार ले लीजिए, कोई भी ऐसा दिन हो जहाँ पर आप किसी गरीब को खाना ज़रूर खिलाएं। जितनी भी आपकी यथाशक्ति, जितनी भी आपकी हैसियत हो, एक गरीब का पेट ज़रूर भरें। अगर ये अमावस्या वाले दिन आप कर सकते हैं तो और भी अच्छा है। ऐसा करने से भाग्य आपका चमकने लगेगा। जो लोग नियमित रूप से हनुमान चालीसा या फिर सुंदरकांड इसका पाठ करते हैं और साथ ही महावीर जी को सिंदूर अर्पित करते हैं, इनका कितना भी दुर्भाग्य क्यों ना हो, धीरे धीरे भाग्य में सौभाग्य में बदलने लगता है। ये बहुत ही चमत्कारी उपाय है। तो दोस्तों, ये थे छोटे-छोटे से उपाय जिसको करने से हम अपने दुर्भाग्य को भाग्य में बदल सकते हैं। और ये जो छोटे-छोटे से उपाय हैं बहुत ही चमत्कारी उपाय हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो मेरी ज़रा से भी पसंद आई, वीडियो लाइक करें, शेयर करें, मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे। जय माता दी।